नमस्ते दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है हमारे एक नए एपिसोड में। तो दोस्तों, आज के एपिसोड में हम आप लोग को भारत के एक ऐसे अजूबे के बारे में बताएंगे जिस अजूबे के बारे में ना ही आज तक आप लोगों ने सुना होगा और ना ही इसके बारे में कुछ सोचा होगा, और उसी अजूबे के बारे में हम आप लोग को इस वीडियो में आज डिटेल से बताएंगे। इसलिए आप लोग इस अजूबे के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और भविष्य में ऐसे इंटरेस्टिंग और जानकारी से भरपूर और ज़्यादा एपिसोड और ऐसे वीडियो देखने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा। तो अब चलिए इस एपिसोड को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, भारतीय सेना का जो ये अजूबा होने वाला है, ये अजूबा कोई और नहीं बल्कि आज के डेट में भारतीय सेना के पास सबसे खतरनाक रडार है। और अगर आप लोग को इस रडार का नाम बताएं तो इस रडार का नाम sword fish long range tracking radar है, जो कि Indian active electronically scan array है और इसे Bharat electronics limited electronics and radar development establishment नाम की कंपनी ने बनाया है। और दोस्तों, इसे पहली बार 2009 में दुनिया के सामने पेश किया गया था। और अगर हम आप लोगों को थोड़ा इसके विकास कार्य के बारे में बताएं तो एक बार हुआ यूँ था कि जो भारत है वो इसराइल से दो green pine long range radar खरीद रहा था कि जो अमेरिका है उसने वापस अड़ंगा लगा के भारत को ये रडार नहीं खरीदने दिया था। फिर इसके बाद भारत ने ये निश्चय किया कि हम अपना रडार खुद ही बनाएंगे और फिर इसके बाद भारत ने अपने देश के अंदर रडार बनाने के लिए फैसला किया था। और फिर उसके बाद भारतीय वैज्ञानिकों ने दिन रात मेहनत करके एक एक पल और देश की सुरक्षा को भांपते हुए इस लंबी दूरी के रडार को बना के तैयार कर लिया था, जो कि इतिहास का एक काबिल तारीफ कदम था। अब चलिए आप लोग को थोड़ा इसके कैपेबिलिटीज़ के बारे में बता देते हैं। तो दोस्तों, जो भारत की इस रडार की पहली खासियत है वो खासियत यह है कि ये रडार चौबीस घ-, चौबीस घंटे और हर एक मौसम में अपने आसपास के दायरे के 600 किलोमीटर से लेके 800 किलोमीटर दूरी तक अपने काम को अंजाम देने में सक्षम है। और जो उसका, और जो उसका अपग्रेडेड वर्जन है वो अपग्रेडेड वर्जन करीब करीब 1500 किलोमीटर तक ऑपरेट करने में सक्षम है। और जो ये रडार है वो रडार बड़ी से बड़ी चीज़ को कम समय में भाप के अपने मॉनिटर में शो कर सकता है। अब चलिए बढ़ते हैं इसके दूसरे खूबी की तरफ। दोस्तों, जो इसकी दूसरी खूबी है वो दूसरी खूबी ये है कि जो ये रडार है ये धरती से करीब 80 किलोमीटर की ऊंचाई में किसी भी ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करके उसे एक एक्सपो एटमॉस्फेरिक इंटरसेप्टर मिसाइल से धरती के एल्टीट्यूड के बाहर मार करने में सक्षम है। और जो रडार है वो इस काम में सबसे ज़्यादा माहिर है, जो कि भारत के स्पेस में आने वाले खतरे से हमेशा ही रक्षा करेगा। अब चलिए बढ़ते हैं इसके तीसरे खूबी की तरफ। दोस्तों, जो इसकी तीसरी खूबी है वो तीसरी खूबी ये है कि ये रडार एक साथ करीब से करीब कि ये रडार करीब से करीब एक साथ 200 टारगेट को डिटेक्ट करने में सक्षम है।
और अगर आसमान में कोई ऑब्जेक्ट करीब करीब 12 मैक की स्पीड से उड़ती है तो उस ऑब्जेक्ट को भी डिटेक्ट करने में इसे कम से कम समय लगता है। 12 मैक की स्पीड होती है, वो 12 मैक की स्पीड कम नहीं होती। ये हाइपरसोनिक स्पीड से करीब करीब 70 से 80 परसेंट ज़्यादा है। और जो ये रडार है ये एक साथ 200 टारगेट को डिटेक्ट कर सकता है। यानी अगर पाकिस्तान भारत के अंदर कोई भी मिसाइलों का जखीरा भी भेज देता है तो उन मिसाइलों के जखीरों को ये रडार बहुत ही आसानी से डिटेक्ट करके भारतीय सेना को इसकी जानकारी दे सकेगा, जिसके बाद भारतीय सेना पाकिस्तान के ऊपर जवाबी कार्रवाई कर सकती है। अब चलिए बढ़ते हैं इसके चौथे यानी सबसे आखिरी खूबी के ऊपर। दोस्तों जो इसकी सबसे आखिरी खूबी होने वाली है वो आखिरी खूबी ये है, भारत के BMD shield ballistic missile defence system में यूज़ होगा। यानी ये रडार वही रडार है जिसका उपयोग डीआरडीओ भारत के BMD shield missile defence system में यूज़ करने वाली है। और दोस्तों इस रडार की कुछ ऐसी भी खूबियां हैं जिन्हें अभी तक सीक्रेट रखा गया है और उसके बारे में ये भी कहा जाता है कि वही खूबी है कि जो खूबी इसकी हमसे छुपाई गई है वही इसकी मेन खूबी है, जो कि इसे दुश्मन के खिलाफ भारत को बहुत ज़्यादा मजबूत करेगी। अब दोस्तों आप लोग को पता चल चुका होगा कि भारत के पास ऐसे रडार हैं जिन रडारों की मदद से जो भारत है वो ना सिर्फ चीन के पांचवीं पीढ़ी के लड़ाकू विमान जे ट्वेंटी को पकड़ सकता है, बल्कि उन्हें धरती में लाने के लिए भारत को करीब करीब 40 से तिरालीस सेकंड का समय लगने वाला है। तो दोस्तों आपको इस रडार की कौन सी खूबी अच्छी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर।